हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आप सभी का anime वीकली न्यूज़ के 12th episode में, जहां आज मेरे पास आपको बताने के लिए न्यूज़ है जैसे Attack on Titan final season part 3, 14 new anime from Crunchyroll, JioTV enters in anime market, कुछ फ्री anime और भी न्यूज़। तो बने रहे मेरे साथ anime वर्ल्ड से अपडेटेड रहने के लिए और चलिए शुरू करते हैं। आज की फर्स्ट न्यूज़ है Muse Asia की ओर से, जो अपने यूट्यूब चैनल पर फ्री में स्ट्रीम कर रहा है दो न्यू anime टाइटल, जिसमें से फर्स्ट anime है वुडपेकर डिटेक्टिव ऑफिस, जो लास्ट संडे से स्ट्रीम होना शुरू हो चुका है इंग्लिश सबटाइटल के साथ। सेकंड anime जो Muse Asia की ओर से आ रहा है वो है न्यू गेम सीजन 2, जो कि लास्ट फ्राइडे से स्ट्रीम होना शुरू हो गया है डेली पर एपिसोड इंग्लिश सबटाइटल के साथ। DisneyPlusHotstar ने इंडियन anime मार्केट में अपने हाथ फैलाने के लिए हमारे लिए लाया है 2 न्यू Hindi dub anime, जो 20 जनवरी से स्ट्रीम होना शुरू हो गए हैं। फर्स्ट anime है समरtimerendering, जिसमें टोटल 25 एपिसोड है और सेकंड anime है aoashi, जो कि एक सॉकर के ऊपर बेस्ड anime है, जिसमें टोटल 24 एपिसोड है। साथ ही अगर आप इन्हें ओरिजिनल जैपनीज लैंग्वेज या फिर इंग्लिश डब में देखना चाहते हैं तो आपको ये anime इन दोनों लैंग्वेज में भी मिल जाएंगे DisneyPlusHotstar में। Sony Yay Indian TV channel Naruto को हिंदी में स्ट्रीम करने के बाद अब 16 जनवरी से एक और anime सार्जेंट फ्रॉग को एयर कर रहा है वीक डेज में 8:30 AM IST और 3 PM IST पर। सोनी ये की तर्ज में चलते हुए एक और टीवी चैनल Zee Café हमारे लिए लाया है एक anime valkyriachronicles, जो कि हिंदी डब में एयर होना शुरू हो गया है 20 जनवरी से वीक डेज में 2 PM IST पर। हमारे अंबानी जी ने देश भर में anime मांग को देखते हुए किया है एक बिग इन्वेस्टमेंट और एनिमैक्स, जो कि ब्लॉकबस्टर anime का घर है, जिसे पूरे साउथ ईस्ट एशिया में प्यार किया जाता है, वो अब हमको JioTV में देखने को मिलेगा। Ani-One Asia ने अपने यूट्यूब चैनल में 12 जनवरी से स्ट्रीमिंग चालू की है 2 न्यू anime टाइटल की, जो है जायंट बीस्ट ऑफ आर्ट्स और Kaina of the great snow sea. साथ ही जो इंग्लिश सबटाइटल के साथ स्ट्रीम हो रहे हैं Ani-One Asia यूट्यूब चैनल पर। नेटफ्लिक्स ने 12 episode anime more than a married couple but not lovers को ऐड किया है इंडिया के लिए और वैसे ये anime फ्री में इंग्लिश सबटाइटल के साथ अवेलेबल है Ani-One Asia यूट्यूब चैनल में भी। चलिए अब बाकी न्यूज़ को आगे के लिए छोड़ते हैं और बात करते हैं इस वीक के सबसे hot topic Attack on Titan final season part 3 के बारे में। तो NHK ने इस ट्यूसडे को अनाउंस किया। वैसे अगर आप NHK को नहीं जानते तो NHK Japan की टीवी ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन है, जो टीवी में एयर होने वाले प्रोग्राम्स का स्लॉट डिसाइड करती है। उसने बताया कि Attack on Titan final season part 3 दो कोर्स यानी पार्ट में एयर होगा और जिसका फर्स्ट कोर हमें मार्च 4 से देखने को मिलेगा और इसका सेकंड कोर भी इसी साल में देखने को मिल जाएगा, पर अभी उसकी रिलीज डेट नहीं बताई है। इसी अनाउंसमेंट के साथ हमें एक प्रमोशनल वीडियो भी देखने को मिली पोनी कैनियन यूट्यूब चैनल से, जिसमें हमारा एरे ये दीवालों की बात कर फ्रीडम क्या है वो बताने चल पड़ा है। चलिए अब दिल थाम के बैठ जाइए, क्योंकि Crunchyroll ने anime की बरसात करते हुए हमारे लिए लाया 14 न्यू anime, जिसमें से कुछ एयर हो रहे हैं और कुछ होने वाले हैं। फर्स्ट anime है रिवेंजर, जो जनवरी 12 से स्ट्रीम होना शुरू हो गया है। सेकंड anime है the ice guy and his cool female colleague, जो जनवरी 13 से स्ट्रीम होना शुरू हो गया है। थर्ड anime है the legend of heroes trail of cold steel northern war, जो लास्ट फ्राइडे से स्ट्रीम होना शुरू हो गया है। नेक्स्ट anime है बडी डैडीज, जो भी लास्ट फ्राइडे से स्ट्रीम होना शुरू हो गया है। अगला anime है नियर ऑटोमेटा वर्जन 1.1a, जो कि 7 जनवरी से स्ट्रीम होना शुरू हो गया है और जिसका first episode free to watch है। साथ ही ये anime का सेकंड सीजन भी अवेलेबल है। नेक्स्ट anime है the reincarnation of the strongest exorcist in another world, जो भी 7 जनवरी से स्ट्रीम, साथ ही इसका भी सेकंड सीजन अवेलेबल है। अगला anime भी आ चुका है अपने सेकंड सीजन के साथ 7 जनवरी को, जो है the misfit of demon king academy. Eighth anime the angel next door spoils me rotten, जो 7 जनवरी से स्ट्रीम होना शुरू हो गया है। नाइन्थ anime है chilling in my 30s after getting fired from demon king's army, जो अपने सेकंड सीजन के साथ आ चुका है 7 जनवरी को। नेक्स्ट anime है the fire Hunter, जो स्ट्रीम होना शुरू हो गया है लास्ट संडे से। 11th anime है the ice blade sorcerer shall rule the world, जो लास्ट फ्राइडे से स्ट्रीम होना शुरू हो चुका है। 12th anime है आयाकाशी ट्रायंगल, जो 9 जनवरी से स्ट्रीम होना शुरू हो गया है एवरी मंडे को। नेक्स्ट anime है I card, जो भी 9 जनवरी से एवरी मंडे स्ट्रीम होना चालू हो चुका है। और लास्ट anime है मालवोरेंट स्पिरिट्स मोनोनोगाटारी, जो एवरी मंडे स्ट्रीम होना शुरू हो गया है 9 जनवरी से। ओके फिर दोस्तों, वैसे आज लगा कुछ सुनसान वीक जाने के बाद कि कुछ अच्छी न्यूज़ आई है, तो चलिए फिर मैं अब आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीक कुछ और न्यूज़ के साथ। और हाँ, सभी न्यूज़ के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर आप और भी डिटेल में न्यूज़ पढ़ना चाहते हैं तो चेकआउट कर सकते हैं।